Hello friends, welcome you to our channel TrustLogics. Government job जिसकी इंडिया में कुछ ज़्यादा ही मांग होती है, काफ़ी लोग Government Job देने के लिए टफ से टफ एग्ज़ाम देते हैं। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे the top 10 highest paying government job in India. Number 1, civil services like I S, I P S, I F S. Civil service का एक रिस्पेक्ट और पोजीशन बहुत ही मान्यता रखता है हमारे इंडिया में, और प्राइवेट सेक्टर से ये बहुत ज़्यादा अलग है। इन्हें बहुत अच्छी सैलरी भी दी जाती है। 56,500 से इनकी सैलरी स्टार्ट होती है जो 2,50,000 तक जाती है। और इनके डे टू डे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होते हैं देश की सेवा करना, पब्लिक की रक्षा करना, इस तरह के कई सर्विसेज होते हैं। और इसकी जो सैलरी के साथ साथ इन्हें पर्क्स भी प्रोवाइड की जाती है, जैसे official car, luxury houses, bungalows. Number 2 is state public service commission. इससे जो जॉब दिए जाते हैं ये सिविल सर्वेंट की तरह ही होते हैं। ये कुछ लोकल Government Jobs होते हैं जिनका पोजीशन होता है एमआरओ, तहसीलदार, आरटीओ, जिन्हें बहुत अच्छी सैलरी भी दी जाती है और इसके साथ ही इन्हें एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी दिए जाते हैं, जैसे ऑफिशियल रेसिडेंस, मेडिकल फैसिलिटीज़ वगैरह। तो इनकी सैलरीज बहुत अच्छी होती है। स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए अप्लाई करके आप काफ़ी अच्छे Government Job में एक अच्छी रिस्पेक्टेबल पोजीशन के साथ अच्छी सैलरी प्राप्त कर सकते हैं। तो अब हमारा नंबर थर्ड है पीएसयू, जो कि पब्लिक सेक्टर यूनिट्स में जॉब प्रोवाइड करवाती है, जैसे कि BHEL, ONGC, Coal India, IOCL, HPCL। ये सारे बहुत ही अच्छे ऑप्शन होते हैं पब्लिक सेक्टर यूनिट में। इसमें एम्प्लॉय को अच्छी सैलरी के साथ-साथ काफ़ी अच्छी बेनिफिट्स भी दी जाती है और यहाँ पे वर्क प्रेशर ज़्यादा नहीं होता है। और पीएसयू की रिक्रूटमेंट बहुत लार्ज स्केल पे होती है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के द्वारा और इसमें बहुत सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होते हैं। तो फोर्थ है हमारा गवर्नमेंट लेक्चरर और यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स। अगर आप पढ़ाते हैं और अगर आप गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हैं या प्रोफेसर हैं तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट चॉइस है, क्योंकि यहाँ पे आपको अच्छी सैलरी के साथ-साथ अच्छी छुट्टियाँ भी दी जाती है और बहुत सारे पर्क्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। यहाँ आप देश के युवा को तैयार करते हैं देश के लिए और यहाँ पे प्रेशर बहुत कम होता है। यहाँ आपको फन माइंड के साथ, बच्चों के साथ आराम से पढ़ाते हुए मस्ती के साथ आपको इनका ध्यान रखना होता है। तो लेक्चरर्स जो हैं ये बहुत रिसर्च के साथ आते हैं और इन्हें गवर्नमेंट से बहुत अच्छी पे दी जाती है।
और यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स के पोस्ट पे भी ये काफ़ी अच्छी सैलरी प्राप्त करते हैं। तो अब हम बढ़ेंगे, हमारे नंबर फाइव है साइंटिस्ट। डीआरडीओ, आईएसआरओ जैसे कुछ रिप्यूटेबल इंस्टीट्यूशंस जो कि गवर्नमेंट के द्वारा रन की जाती है, यहाँ पर अगर आपको साइंटिस्ट की पोजीशन मिलती है तो यहाँ गवर्नमेंट साइंटिस्ट की सैलरी काफ़ी अच्छी होती है, प्राइवेट साइंटिस्ट से बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और इसके साथ साथ बहुत सारी पर्क्स भी प्रोवाइड की जाती है, जैसे इंडिविजुअल हाउसेस, मेडिकल इंश्योरेंस और भी काफ़ी सारे बेनिफिट आपको इस जॉब के साथ दिए जाते हैं। वर्क प्रेशर भी इसमें बहुत कम होता है और ये जॉब बहुत ही डिमांडिंग में है और इसमें जितने सारे फ़ायदे दिए जाते हैं वो इस हिसाब से बहुत ही बेस्ट है। तो दोस्तों अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट नंबर के जॉब की तरफ। तो हमारा नंबर सिक्स है डिफेंस सर्विस, जैसे आर्मी, नेवी, कोस्टल गार्ड वगैरह की। नेशनल डिफेंस एकेडमी सबसे बेस्ट ऑप्शन है अगर आप नेशनल डिफेंस एकेडमी में एंटर करते हो। अगर आप एक अच्छी पे वाली जॉब और उसके साथ मिलने वाले अनेक फ़ायदे की तरफ देखोगे तो defence services, army, navy, coastal guard वाली जॉब आपके लिए बहुत अच्छी है। इस जॉब में कैंडिडेट को मौका मिलता है इंडियन आर्मी, नेवी और ऐसे काफ़ी सारे डिफेंस इंस्टीट्यूशंस में एंटर करने का और यहाँ पे आपको अच्छी पेमेंट के साथ साथ ऑफिशियल रेसिडेंस, मेडिकल फैसिलिटीज़ जैसे काफ़ी पर्क्स प्रोवाइड किए जाते हैं। ये जॉब डिफेंस सर्विस का आपके देश की रक्षा करने के लिए आपको काफ़ी सारे अलग-अलग पोजीशन पे रिक्रूट करता है और उसके बाद आप यहाँ पर काम करते हैं और आपको गवर्नमेंट बहुत सारी फैसिलिटीज़ और अच्छी पे भी प्रोवाइड करवाता है। इसके बाद है हमारा इंडियन रेलवे। इंडियन रेलवे की जॉब बहुत ही अच्छी है। इंडिया में बहुत सारे ऐसे ग्रेजुएट हैं जो कि इंजीनियरिंग डिग्री लेते हैं और अगर आप इंजीनियर हो तब अगर आप रेलवे इंजीनियर हो ये आपके लिए बेस्ट करियर ऑप्शन हो जाता है। रेलवे इंजीनियर को काफ़ी सारी सुविधाएँ प्रोवाइड की जाती है, जैसे लग्जरियस हाउस दिए जाते हैं और गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी सारे फ़ायदे भी दिए जाते हैं। भारतीय रेलवे में नॉन टेक्निकल ग्रेजुएट को भी रिक्रूट किया जाता है और इसमें जॉब प्रेशर बहुत ही कम होता है और वर्क डिमांड भी बहुत साधारण सा होता है। तो अब हमारा एट है bank officer. Bank jobs India में सबसे बेनिफिशियल जॉब मानी जाती है, जहां वर्क प्रेशर तो होता है पर इसके साथ साथ सैलरी बहुत सही होती है और काफ़ी सारे फ़ायदे भी प्रोवाइड किए जाते हैं। State Bank of India, Reserve Bank of India और पब्लिक सेक्टर यूनिट के बैंक्स जैसे कि Bank of Baroda, Bank of India, इन सारे बैंक्स में आरआरबी जैसे bank, regional and rural banks, इन सब में हज़ारों ग्रेजुएट को हर साल रिक्रूट किया जाता है और इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है सिर्फ यूनिवर्सिटी डिग्री और इसलिए ये पूरे देश के ग्रेजुएट के लिए एक बहुत ही बेटर ऑप्शन माना जाता है। और यहाँ पे आपको अच्छी सैलरी के साथ और सारी फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड की जाती है और वर्क प्रेशर उतना ही होता है जितना आपको देना चाहिए, तो वो आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। तो इसके साथ ही अब हम बढ़ते हैं next nine insurance ADO. Insurance jobs हमारे देश में बहुत ही फ़ायदे वाली जॉब मानी जाती है, जहाँ वर्क प्रेशर तो होता है पर सैलरी और बेनिफिट्स भी बहुत अच्छी प्रोवाइड की जाती है। L I C of India, national insurance co limited, इस तरह के काफ़ी कंपनीज हैं जो कि हज़ारों ग्रेजुएट हर साल रिक्रूट करते हैं और इसकी भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बस यूनिवर्सिटी डिग्री है और ये एक बहुत ही प्रिफर्ड ऑप्शन मानी जाती है पूरे देश के ग्रेजुएट के लिए और इसमें करियर शुरू करना बहुत ही बेनिफिशियल होता है। इसका पे स्केल बहुत ही अच्छा होता है और वर्क प्रेशर भी काफ़ी मैनेजेबल रहता है, तो आप इस जॉब को ऑप्ट कर सकते हैं। तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट लास्ट की तरफ। टेन नंबर है गवर्नमेंट डॉक्टर्स की जॉब। गवर्नमेंट डॉक्टर्स जो कि बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन जैसे कि एम्स में और काफ़ी दूसरे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में अगर ये आपको गवर्नमेंट डॉक्टर्स की जॉब मिलती है तो ये काफ़ी रिस्पेक्टेबल जॉब होती है और बाकी डॉक्टर्स के मुकाबले में यहाँ आपको हायर पेमेंट्स भी दिए जाते हैं और आपको गरीब लोगों को सर्व करने का मौका मिलता है, जो कि एक बहुत ही genuine अपॉर्चुनिटी है। और इस जॉब की डिमांड बहुत ही ज़्यादा है और इस टाइम पे आपको लेट नाइट्स रूरल एरियाज़ में ट्रैवल करना होता है गरीब लोगों को सर्व करने के लिए। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।